नमस्कार साथियों, स्वागत है आप अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस KEY92 में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बातचीत करेंगे शिक्षक करेंगे राज्यव्यापी आंदोलन। शिक्षक आखिर क्यों राज्यव्यापी आंदोलन करने को लेकर के तैयारी कर रहे हैं? सरकार के जो व्यवस्थाएँ हैं, सरकार की जो व्यवस्थाएँ हैं, उसमें इतनी बड़ी झोल-झाल रहती है और ख़ास करके अगर बात करें तो शिक्षकों के लिए खास करके जितनी भी कार्य होती है उसमें पूरी तरीके से जो सिस्टम बनाया जाता है वो शिक्षकों को सिर्फ और सिर्फ परेशान करने वाला बनाया जाता है। तो ये देखिए, सरकार के जो एलॉटमेंट संबंधित जो बातें हैं उसको लेकर के 15% फिक्सेशन एवं पदोन्नति की जो मामला है, ऐसे दर्जनों मामले हैं जिसे लटका करके शिक्षकों का शोषण किया जा रहा है। तो इसी बातों पर आज के इस वीडियो में हम बातचीत करेंगे, आखिर शिक्षक क्यों ना करे आंदोलन। आप लोग पूरे वीडियो को जरूर देखिए, बिना स्किप किए हुए देखिए और मात्र 3-4 मिनट में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आखिर आंदोलन पर शिक्षक क्यों उतारू हो रहे हैं। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे वीडियो हम जब भी अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। साथियों, आप ही लोग बताइए कि आंदोलन होना चाहिए या नहीं, क्योंकि अब जो हम आगे बताने वाले हैं आपको, उसको सुन करके आपको आश्चर्य हो जाएगा। कई जिलों में जो 2019 में ट्रेंड हुए थे शिक्षक, 2019 में ट्रेंड हुए शिक्षक, लेकिन उनका जो ट्रेंड वाला जो फिक्सेशन हुआ उसके बाद जो वेतन मिला वो कहीं 6 महीना तो कहीं 8 महीना तो कहीं 10 महीने के बाद मिला। लेकिन जब फिक्सेशन हो गई तो जो एरियर बनता है वो एरियर तो मिल जाना चाहिए ना। साथियों, आपको पता होना चाहिए कई जिले ऐसे हैं जहां पर आपको एरियर अभी तक नहीं दिया गया है। अब एरियर में भी अगर एक शिक्षक की बात करें तो कहीं पर पचास हज़ार तो कहीं पर अस्सी हज़ार रुपये तक का एरियर छः महीना, कहीं आठ महीना, कहीं दस महीने तक का जो है सो एरियर बचा हुआ था, जो अभी तक नहीं मिल पाया है। जो अगर पैसे मिल जाते हैं तो शिक्षकों को आर्थिक रूप से काफ़ी मदद मिल सकता है। अब दूसरी बात हम करते हैं, देखिए पंद्रह प्रतिशत फिक्सेशन का मामला। पंद्रह प्रतिशत फिक्सेशन आपने देखा होगा, सुना होगा, आपने पढ़ा भी होगा कि बीरबल की खिचड़ी इस प्रकार से हांडी को टांग दी जाती है कि खिचड़ी पकेगा ही नहीं। वही हाल ये पंद्रह प्रतिशत फिक्सेशन का हो चुका है कि आप देख रहे हैं जो माननीय मंत्री साहब हैं, प्रधान मुख्यमंत्री जी हैं, वो जो है सो खुले मंच से कहते हैं कि हम जनवरी का हर हाल में देंगे पंद्रह प्रतिशत फिक्सेशन के साथ, यानी जोड़ करके देंगे। लेकिन अब यहाँ देखिए कि बातें ये आ रही है कि वो पंद्रह प्रतिशत को अभी विराम दे दिया गया है और आपको जो पेमेंट मिलने वाला है वो उसी हिसाब से मिलेगा जो आपको दिसंबर में पेमेंट मिला था। तो ये कहीं ना कहीं देखिए बहुत बड़ी समस्याएं हैं। तीसरी सबसे बड़ी बात आ जाती है देखिए कि जो आपको एक तो एरियर हो गया, एक पंद्रह प्रतिशत हो गया, एक एलॉटमेंट के लिए देखिए सबसे बड़ी बात हो जाती है, एलॉटमेंट की स्थिति इतनी खराब हो गई है कि जब तक शिक्षक संगठन जाकर के कभी परियोजना तो कभी सचिवालय का चक्कर नहीं काटते हैं तब तक कुछ जानकारियाँ हासिल नहीं होती है। तीन तीन महीने, चार चार महीने का जो है सो वेतन रोका रह जाता है। अब मान लीजिए जो एकदम सामने होली का पर्व है, इससे पहले भी आप देखते हैं कि किसी भी पर्व पर अगर समय से पेमेंट मिल जाए तो बहुत ही बड़ी बात हो जाती है। दो दो महीने, तीन तीन महीने को रोक करके या तब जा करके। तो इस प्रकार जो बातें हैं, इन सभी चीज़ों को लेकर के सभी जो है सो सभी लोग एकजुट होते न, होते हुए नजर आ रहे हैं और एकदम पूरा समझ लीजिए शिक्षक समाज जो है सो भड़क उठा है। अब यहाँ पर जो है अभी आपको पता ही है कि T T S T T उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ जो है गोपगुट के बैनर तले आपको जो पटना मुख्यालय पर लगातार जो है सो परियोजना परिषद कार्यालय के समक्ष अपनी मांगों को लेकर के प्रदर्शन किया जा रहा है और उन्होंने आह्वान किया है कि जो पाँच से पंद्रह मार्च तक सभी जिला सभी प्रखंडों में आपको शिक्षक का सम्मेलन होगा और उसी के तहत धीरे धीरे आपको जो है आगे की जो अगर सब कुछ ठीक ठाक नहीं होती है, होली से पूर्व अगर सभी बकाया अगर नहीं जारी कर दिया जाता है, नहीं दे दिया जाता है, तो आगे चल करके बहुत बड़े आंदोलन देखने को मिल सकते हैं। तो सभी लोग आप लोग बताइए, सभी शिक्षक संघ, शिक्षक साथी हैं तो ज़रूर बताइए हमें कि क्या आंदोलन करना चाहिए या नहीं, आखिर कब तक हम लोगों को शोषण यानी कि शोषित किया जाएगा, शिक्षकों को शोषित किया जाएगा, ये बातें आप लोग समझ ही रहे हैं। चलिए साथियों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।